नमस्कार, नौ देन नौ मंत्र आप सुन रहे हैं राजुल के साथ और आशिरवात से परिपून है नवरात्र का पांचमा दिनौ इस दिन मादुर्गा की पांचवी शक्ति सकंद माता की आराधना होती है भगवान स्कंद, अर्थात, श्री कार्थिके की माता होने के कारण मादुर्गा की पाचवी शक्ति को स्कंद माता के नाम से जाना जाता है मा के आशिरवात से संतान का सुख मिलने के साथ ही दुखों से मुक्ति भी मिलती है मा सकंद माता का वन पून तहा शुप्र है मा कमल के आसन पर विराजमान है इसी कारण इन्हें पदमासना देवी भी कहा जाता है सिंग पर आरूड होने के कारण मा सकंद माता को सिंग माहिनी कहा गया है सकंद माता सूर्य मंडल की अधिश्ठात्री देवी है मा की आराधना से विशुद्ध चक्र जाक्रत होता है सकंद माता की पूजा आरंभ करते हुए सर्व प्रथम एकाक्र होकर मा की स्वरूप का ध्यान करते है वंदे वांचित कामार्धे चंद्रार्दिक्रत शेखराम सेंग रूळा चतर भुजा सकंद माता यशस्वनी धवल वरणा विशुद्ध चक्र इस्थिताम पंचम दुर्गा त्रिनेत्राम अभय पत्म यूग्म कराम डक्षन उरू पुरुधराम भजेम मस्तक पर अर्धचंद्र से सुशोभित सिंग वाहिनी चार भुजाओं वाली यशस्वी शुप्रवन वाली देवी इसकंद माता विशुद्ध चक्र को जागरत करें त्रिनेत्र धारी मा दुर्गा का पंचम स्वरूप जिनके दो हाथों में सुख सौभा के सूचक कमल पुष्प शुभाय मान हो रहा है एक हाथ से बालूरूप में शुरी कार्तिके को अपनी कोद में लिये हुए और एक हाथ वर मुत्रा में उठाय अपने भक्तों को अभायदान दे रही मा स्कंद माता को प्रणाम है इस प्रकार मा के स्वरूप का स्मरन करते हुए ओम देवी स्कंद माताये नमह इस मंत्र का जाप करते हुए कलश की पूजा करते हैं और मा को सिंदूर, गोरोचन, अक्षत, इत्र और पुष्प अर्पित करते हैं इसके बाद धूप दीप प्रज्वलित कर मा की आराधना करते हैं मा को भोग लगाते हैं और विशुद्ध चक्र में ध्यान के इंद्रित करते हुए इस मंत्र का जाप करते हैं नमामी सकंद माता सकंद धारिणीं समग्र तत्व सागरं अप्रम पार गहरां पुनह पुनर जकत विदां नमाम में हम सुरार्चितां जयेश्वरी त्रिलोचने प्रसीद देवी पाहिमां भाक्त की सारी छाएं पूरी करने वाली मोक्षदाईनी बहूल रत्म धारन करने वाली सकंद कुमार की जननी सकंद माता को प्रणाम है जकत जननी डया करें विशुद्द चक्र जागरत करें अपने अलोकिक तेज और कांती से जीवन को प्रकाशित करें बुद्ध ज्यान और विवेक का वर्दांतें प्राणों को जागरत करें और दिवि उर्जा का संचार करें इस प्रकार प्रार्थना करते हुए मा की कथा सुनते हैं आर्थी करते हैं और मा से प्रार्थना करते हैं कि वो प्रसंद होकर जीवन में आने वाले अंधिकार को दूर करने की शक्ति प्रदान करें और आत्मो थान की ओर अग्रसर करें या देवी सर्वभूतेशु मा स्कंद माता रूपेन संस्तुता नमस तस्यई नमस तस्यई नमस तस्यई नमो नमख अगर नौदीन नौमंत्र सीरीज का ये एपिसोड आपको पसंद आया है तो अपने दोस्तों और जानने वालों से ये सीरीज शेर करना ना भूले अपने सुझाओ यानि सुजेशन्स के लिए इंस्टाग्राम पर आकर हमें टैग करना और बताना न भूले